यह बहुत अच्छा लग रहा है आपने यह यह लगाया हुआ है बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रे उख मैं बात करूँगा आप से जरूर बातचीत का सिलसला जोडेंगे आप कहां से आई रिवाड इसे बहुत अच्छी बहुत बढ़िया बात वक्त कम है लोगों को लग रहा है कि आजकल ये जो नमस्ते भाईया जी कहीं ने वो आधे गंटा को ने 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 प्रोग्राम पूरा एक घंटे का ही है लेकिन वो आधे घंटे आपको जो है अड़ोटीजमेंट देखने पढ़ते हैं मुझे मालूम है आप बहुत नराज हैं और बहुत सारी बाते कहते हैं मुझे लेकिन थोड़ा सा बेर करिये 5-6 दिन की और बात है उसके बाद वो प्रोग्राम एक घंटा हो जाएगा जितना समय डियुलेशन मलब जितना डियुलेशन का पहले प्रोग्राम पहले आएगा लेकिन अभी थोड़ा सा कम हो गया है इसलिए मैं बात्चीत भी कम कर बाता हूं मैटा एकसा करो कि कोई दिक्कत नहीं तुम्हारा काम ज्यादा जरूरी है तो मैंने कोई बात नहीं तुम यहां बात कर लो आके मैं वहां बात भुना खड़ा हो जाता हूं कि क्या लगा जा रहे थे बीच में किसे पत्र जा रहे थे फोन आ गया तक किसका अच्छा ठीक है कि होता है बहुत सारे लोगों का बहुत जुरूरी बाते होती हैं तो मैं यह गहरा था कि प्रोग्राम में ना थोड़ा सा कम है अभी 26-26 पर खतम हो जाता है लेकिन यह सच है क पांच-छे दिन बात वो बाया आपका राप्ता हमारा बराबर का बन जाएगा तो वो जो जो दूर दूर से आए हैं उससे मैं बात आप कहां से आई हैं जी क्या नाम है आपका मैं डॉक्टर देविया तो बहुत एंजॉय कर रही थी आप म्यूजिक होता भी ऐसे यह बड़ा सूधिंग होता है उसका डॉक्टर सो और फे जी जी पताईए वसंद्रा गाजियाबाद वसंद्रा गाजियाबाद नहीं मैं पूछा तो कुछ कहना भी है वड़ी हैं आपको बढ़ा अच्छा लगता है आपका ये तो बहुत मज़ा आता है यहसे देखती हूँ मैं राची से बहुत-बहुत स्वागत हैं आपका प्रोग्राम में धोनी के शहर से बहुत अच्छा बहुत-बहुत स्वागत है और आप कहां से हैं दिली से राम राम बहुत-बहुत राम राम जो मेमार हमारे साथ मौजूद है रितु चौधरी कॉंग्रेस का रितु चौधरी जी, Congress का पक्षकने के लिए मौझूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, रितू, तैंक यू सो मच, राकेश जी, और नाम कुछ और लिखा मेरे साथ, जी, बहुत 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 शुक्रिया साथ, तैंक यू सो मच, भीजेभी का पक्षकने के लिए, अभिशेक तिवारी आम बहुत बहुत शुक्रिया, और हमारे साथ, प्रभात, पत्रकार, बाचीत करने के सिल्सिले को यहां पर हैं, जल्दी से कोई बोलना चाहिए, हाथ उढ़ाईए, मैं बात करना, जी, बोलिए साब, भाया जी, पढ़ाम, आपके जो ये कारेकरम, इसके माद्यम से, करोड़ो लोगों की समच्छाओं के समधान होता है, पहले तो आपको साधुबाद, मैं बादली, रेल विस्टेसन की बाद रखने आया हूँ, वहां सिमेंट उतरती है, मानने रेल मंत्री जी, डी आरेम साब, पधान मंत्री जी, और जो वहाँ पर आसवासम देने आई थी, अधिकारियों से बोलना चाहता हूँ, सिमेंट ततकाल बंद कर दीजिए, जी, सिमेंट से क्या होता है, लोडिंग अनलोडिंग से सिमेंट उरती है, तो डॉक्टर लोग ज़्यादा अच्छा समझेंगे, बताएंगे, तो वो वो पलूशन और उससे बहुत ज़्यादा हा हाँ बेटा, क्या नाम है? अरे कॉलिज में तो अरे तुब यहाँ हो, आगे आओ, आगे आओ, क्या नाम है? लक्षे, क्या उमर है? ट्विंडी, तो 23 साल का तो मेरा बेटा है, तो तुमको बेटा कह दिये तो मैंने क्या बुरा कहा? यह आजकल के बड़े, बड़ा गलती होगे, तो बेटा, माफ कर देना मुझे, बड़ा की उमर का हूँ तुमारी, अगर कोई मैंने गलती कह दियो, तो मुझे माफ कर देना, है ना, माफ कर दोगे की नहीं? आजकल माफी भी नहीं मिल लए आजकल बच्चों से, बच्चे इतने जादा तेवर में रहते है क्यों माफी भी नहीं देते हैं? कहां बढ़ाई कर रहे हो? टाट इंस्ट्टूट ऑव सोशल साइंसेस? हाँ, हाँ, तो बड़ा इंस्ट्टूट है मुममई का? सोशल और MSW और सोशल साइंसेस और सोशल वरक का? वहीं पढ़ते हो, तो काबिल लोग ही पढ़ते हो आपे, हलका भुलका तो आदमी जाता नहीं, पहले तो बहुत बहुत शुक्त कामने हैं मैं तबियत खुश कर दी तुमने, जो टाट इंस्ट्टूट का नाम लिए, आप बोलो, क्या बोलना है? बिजनौर का, वहाँ से सूची मौसम जी विदायक है, और एक हमारे विदायक होया करते थे, रागव चड़ा जिनों ने कहा था कि मैं कभी विदायकी नहीं छोड़ूँगा, और राज्यसभा की सीट के लिए विदायकी छोड़ती हो, अलग बात है, तो एलग बात है, तो जो डीजेपी के उपर फिसकल डेफिसेट कर दिया गया है, और जो अभी ये जो करेंट कर रहे हैं, जो भी ये करेंट कर रहे हैं, और एक बात में और क्लिरली मिस्टर केजिवाल को स्टेट कर दूँगा, अब आखरी सवाल आपका जो है, वो भी बोलिए आप, ये पर ये पढ़ाई कर रहे हैं, और आप MSW कर रहे हैं क्या? और उसका सीधा बेनिफिट मेरे को मिला, and I am not from a very well-off school in Delhi, so I still thank and introducing the Central University examination test, आप जाके पूचे उन गरीब बच्चों से, जो I was able to afford, बट बहुत बच्चे ऐसे हैं, जो 10 universities का exam अलग अलग टाइम पर नहीं दे सकते हैं, Thank you so much, ऐसे तमाम सारे बच्चों पर बहुत सारा, बहुत सारा, मेरी बास सुलों, तुमाई जैसे बच्चों को लिए बहुत सारा वक्त तुम पर ने उच्छावर, बहुत बहुत शुक्रिया, Thank you so much, हमें आज की डिबेट स्टार करेंगे, यो प्लीज काम या, आप बैठो, आप बैठो, जी, जी, सारे मोधी जी पर विपक्च जितने पत्तल फेकेंगे, मोधी उन पत्रों को जोर करेकी मारत बनाएंगे, और उसके अपनी सफलता की अबारत लिखेंगे, वैसे स्कीम, ये बच्चा जो उसके स्कीमा जनता जानती नहीं है, परिवार पर ये बात किया लालू यादम ने, दो दिने के बीजेपी हमेसा महाल पे जित्ती है, एक टेग लाइन पिछली बार राहूल गांदी जी के तरफ साया था चौकीदार, इस बार लालू जी ने कह दिया परिवार और आज देश की जनता सोसल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म को देखे, जनता बाहर आके कर रहे है कि मोधी मेरा परिवार, मोधी देश मेरा परिवार, और मोधी का देश, देश का मोधी, तो पूरी तरह से वो… चाहिए दो दिन भी लग जाएं, लेकिन बहुत ही संग्षेप में मैं आपको बस एक सवाल में मोधी जी से, आपके चैनल के माद्यम से ये पूछना चाहती हूँ, कि मोधी जी ने कहा कि 143 करोड का जो परिवार है भारत का वो मेरा परिवार है, ये कहा उनने? और उसमें ह पूछना चाहते हैं, कि मैं किसी को पर व्यक्तिकत आरोप नहीं लगा रहा है, क्या उसमें वो मधी पूर की वो बेटिया भी आती है, जिनको निर्वस्तर गुमाए गया, और जिनका इंसाफ वास्तक नहीं हुआ, क्या 143 करोड के परिवार में मधी पूर भी आता है, जिस के तले कुचल दिया, और जो आज लिख रहे है, ब्रज भूशन शन दिक लिखता है, मैं भी मोधी का परिवार, तो क्या वो भलतकारी मोधी का परिवार है, और जैसिंग तेरी लिखता है कि मैं भी मोधी का परिवार, तो किसानों को कुचलने वाला, वो अजैसिंग तेरी तो ये सवाल आया कॉंग्रेस ने रिस्पॉंड किया आप किसकी बारी किसकी बारी बीजेपी की बीजेपी आएंगे यहां इस खाने में अरे ना रहा पेटा जादा अरे पढ़ाई करना है पहुत जरूरी है भी तो देर बाद ने जादा हुताबला पर नहीं जी हाजू कि कॉंग्रेस के पास कोई मुद्दा नहीं है आपने पिछले कुछ महिनों में जब से वो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं आपने उनसे कभी नहीं सुना होगा कि मैं देश को चांद पर ले जाना चाहता हूं मैं देश की GDP बढ़ाना चाहता हूं मैं देश में क्या काम करना चाहता हूँ। और यह आज 21 सदी में आके जात पात पर देश को बाटना चाहते हैं दिनबर ओभी सी ओभी सी चिलाते हैं आप इस पार्टी से उमीद करेंगे देश को आगे लेकी जाएगी यह इनकी कॉंगरेस की राजनिती नकारात्मक सोच पर डिपेंड है नेगेटिव पॉलिटिक्स का इस साब बन चुका है यह पूरा गठ बंदन नो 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 मैं आरू तोड़ों से मैंने चेंज किया है बस यह जबात साथ अब आप मांगें कि तो मैंसे देना ही पड़ेगा फिर अब ऐसा ना करिए वाई जो है प्रेशन है आपको बीसी के नाम से दलितों के नाम से आदिवासी क्यों होता है पेट में दर्ज क्यों होने लगता है जो कि 90 परसेंट जो जंसंग क्या है भारत की वह आदिवासी है दलित है ओबीसी है अपकोस अब तो वो देना ही पड़ेगा बुझे मालूम था यह फेरे से बचना चाह रहा था मैं कि मैं चाह रहा था दूसरे लोग भी आ जाएं क्या हुआ रहा हूँ जी रहूल गांदी जी को बड़ी जल्दी आदाई की देश में आदिवासी भी रह सरकारे चली गई घर से कितने प्रधानमंत्री चले गए बड़ी जल्दी आदाई भाई क्योंकि आज देश का प्रधानमंत्री ओबीसी है देश की राष्टपती ट्राइबल समाज से है देश का उपराष्टपती ओबीसी है और और कुछ नहीं काओ तो 27 27 मिनिस्टर आज सारे बिरष्टाचारियों का एकी परिवार मोधी परिवार और भाच्पा का दुआर मानिय प्रधानमंत्री जी कहा करते तो फिर मैं पुरानी बाते अगर कहूंगा उठाउंगा सतर हजार करोड के घोटाले बास को जिसकी बात मानिय प्रधानमंत्री जी कहते तो उनको उपमुखे मंत्री बनाया जितने भ्रष्टाचारी कॉंग्रेस से निकल के समाजवादी पाटी से निकल के टीमसी से निकल के जितने विगए सब गाए भाच्पा परिवार और अपनी कास के बियाब पे अपना नाम लिख रहें लिखे ना नरेंदर दामोदर्दास मोधी का परिवार कंफियूजन उत्पन का अराम जारा राहुल गांधी भी तो देश के ही है वह भी मोधी के ही तुए है मोधी जी के है राहुल गांधी आप तो घाना गाने लगते हैं जी जनाब कहां से आना हुआ है मैं तो देलीश है हूँ मैं आपका पांट साल से लगता है आ रहा हूँ यह आपका दाइरा थोड़ा और बड़ा होना चाहिए लेकिन मैं कोशिच करूँगा जी एक मिट खड़े रही है चुप चाप हमी जो बेल पर बाहर है वो आकर के मेरे देश के परनान मंतरी पर टीका टिपनी करता हूं मैं उन्हें जवाब देना चाहता हूं यह पूरा 240 करोड का देश मैं मेरे जैसे कारिय करता हूं मेरे जैसे करोड हूं हम मोदी का परिवार हैं हम मोदी के साथ खड़े हैं और जिसको भी डाउट है ना इस चुनाव में सब की हवाय टाइट करके सब को बता देंगे नमस्ते कहा से आना हुआ दिली से अच्छा क्या नाम हो गया सभीता सभीता जी किस के ख़़ें हैं बच्चों के साथ क्या नाम है बच्चर रिशिका बहुत अच्छी बात कुछ चहना हैं आपको जी नमस्ते हैं आजिए हस्बेंट साम जी बहुत इने बहुत सब्सक्राइजी सुनों जी इन मैं क्या कह से भूलाओं क τους वकुष कहना हैं कि आप і अई अची घर में टो आप नहीं बोलती हैं चालत वहां हो दिए किस्व सम av do आज मैं बताना चाहता हूं हमने तो भजपन में जब गाउं में थे तो पढ़ा था अपने गाउं में थे अपने तो अपनी तो होगे अभी हुआ नहीं है पूरी तरह से भी प्रयासरत है हमने पढ़ाता कि परिवार एक समाज की काई होती है समाज के मुखिया का यदायित तो होता है कि परिवार के अंदर जो कमजोर हो उसको अगे बढ़ाया जहें तो क्या यह वह नौजवान उनके परिवार नहीं है जिनकी नौकर्याद चीन ले गई quality. चूंइबकर नहीं है जिनके ऊपर कील ठोक दी गई किया वन जुवान जो पर्च confess धी हुड पर रहिmas लीजघ गई जिनका पेपर लीक वह श्युक्राइं उनका भविश सब्दिया गया क्या वह पोर डाया यह मदारी डमुरू बजाना बंद करें क्योंकि यह लडाई पीडिये की है यह लडाई संभिधान की है रोगो बिन्दू जी लगने लगता है यह केनाट प्लेस की रेली है नहीं नमस्कार साथ एक पटू को याद नमस्ते साथ कहां से आना हुआ जन्दे कश्मीर से और मेरी नदरे भी ऊपर वाले ने बाग क्या खूब दीन2007 जननत में जानता हूं कहां है रस्ता जानता हूं जी जनाब आ रहा है जी जनाब क्या नाम हो गया जी एज्याजाज आमत इदाज हमाद साथ किस बारे में मुझे बोला है आपको जो मन में आये जम्मू किश्मीर से लेकर यहाँ पे कोई बारे में आया आया आए आपके बास जिस फेटा मिनिट जी मैं हज मैं आ रहा हूँ मैं आ रहा हूँ जी हुजूर बोलिए बाओ जी जैसे कह रहे हैं राहूल गांदी का पक्ष ले रहे हैं इन 10 सालों के अंदर राहूल गांदी को नजर आया जाती बात के बारे में उससे पहले 70 साल 65 साल कॉंग्रेशन सरकार ने राज किया कहीं पर ब्लास्ट होता था कहीं पर किसी गरीब की इजद लूटी जाती कहीं पर कोई गलत हरकत होती इन 65 सालोंँ में को online ने का बाथ इसामों इन ऑर चूटी छोटी बाते नजर आ रही हैं के कहीं से भी खुरत करोई गलत चीज निकालके लें और और मोधी पर अरोप लगाएं यह राहूल गांदी के परिवार को अब नजर आ रहा है और कॉंग्रेस पार्टी चॉविस में क्या होगा चॉविस में मोधी जी अपकी बार चार्सो पार चार्सो पार एजास भाई ब्लीज कम फावड एजास भाई को आना दीजिया आगे जी जननते कश्मीर से हैं एक बिट भाई आपको मैं बहुत जी यहां हिंदोस्तान में एक मसला है कि यहां जो भी है वो कहता है कि कश्मीर में हालात खराब है लेकिन उनको खुद वहां आके देखना है कि वहां कैसे हालात है जबसे मोधी की खूमत आई है वहां बहुत जानना कि मेरे पास बोला दीजे वोईस है वोईस है कश्मीर से है बोल दीजे आज में दिल्नी में गूम रहा हूं बिना किसी काड के कश्मीर में हमेiritu P scans Guid Auch devil की काड ना करना चाहता हूँ और और हो ना भी नहीं चाहिए कि जब हमारे मुलक में आप है एक है एकी तरह की रहन्सन आइक़ी तरह का खान-पान है तो काहे के भीच की दूर्या हां थोड़ी बहुत खटपट ज़रूर होती है वो खटपट भी लाजबी जहाँ चार बर्तन होते हैं, वह dick अबेंजी खड़ी यह भीचे 14.0 होते क्या होता है ? अंखों को में हो गरूर तो इंसान को इंसान नहीं देखता आखों में हो गुरूर तो इंसान को इंसान नहीं दिखता जैसे चट पर चड़ जाओ तो अपना ही मकान नहीं दिखता गांधी जी का नाम लेने वालों को बचो कि हे राम का जो नारा देके गांधी जी गए रगुपति रागव राजा रांग और आज आपके अलाइंस जो बोलते हैं यार राहुल गान्दी की मंच से बोलते हैं, भरी सवा में बोलते हैं, कि जैश्री राम बोलोगे तो भूके मढ़ जाओगे, जिरोंने राम के अस्तित्व के लिए प्रशन किया, वो बात करते हैं, ना इनको अपना मकान दिखता है, ना सम्मिधान दिखता है, बिन्नी जी सम आपने बैठा है, आज वो ही कॉंग्रेस देखो, सपपा को बोलने नहीं दे रही थी, तो ये पता चलता है कि इस प्रकार्ट से अपने सुख के लिए केवल इन्होंना लाइन्स किया है, भारत का लक्षन अरे वो बोलना चारी, दो मिनट के लिए कहना चारी थी, ऐसा है प बखवास कर बखा देंगे? इनको हटाओ जिन्होंने प्रधान मंतरी के लिए लाम सवदगाई इस्तेमाल किया है, ये देश का नागरे की नहीं है, जिसने ये बात बोली है, क्यों बोली से बात? ये बात बोली क्यों? अरे भाई, तुम किसी भी पार्टी के हो, वो प्रधान से वख तुम्हे अपना परीवार मानता है, इसलिए तुम्हें कोविड में वैक्सिन लगवाई है, वो तुमारी भी जान की चिंता करता है इसलिए तुमारे दिली के हस्पतालों में ऑक्सीजन भी पहुचाई थी ये वही परधान सेवं एक है जो आपके गुरों में आनाज भी पहुचाता है आपका घर भी बनवाता है, किसान को सम्मा निदी भी देता है, ये सब को अपना परिवार समझता है, इसलिए बिना भेदबाओं के इस देश का विकास करता है प्रदान मंत्री के पाफ़ा मैं नहीं होता, आफ़ा कैफा मुखिया है, और प्रतीक बाइ जो जो ये परिवार समझता है, देखे, मैंने हमेशा इस बात का, भाशा का आचरण सर्वोपरी है, मैंने हमेशा का कि केजरिवाल जी, और मुझे कहना चाहिए, मैंने कोई कलाकारी नहीं करी क्योंकि वह चुना हुआ मुख्मंत्री है, और कोई भी हो जो इसको जी से अपना बोलना चाहिए, लेकिन लानत शब्द है, है, धिकार है, कैसा प्रधान मंत्री है, यह सब अच्छे नहीं लगते, आप बहुत अच्छे प्रवक्ता हैं आप, यकीनना आप बहु में सुजदा है, यतना सारी रूइपोट करवाएक लाए, यहीं मोधी सरकार की देजा है, यहीं पचाहा से जार के चेक अप करवाएक लाएक लाए, अज मुख भी दोर है जाक्तर करा है बेड़ खाली रही है, आज में डॉक्तर कर आए, कहा तो यहां यहां पढ़ी है, प सब्सक्राइब करेंगे और एमस में तुम तो दिखा भी लिए बहुत-बहुत सारे लोग दिखा के नंबर ही नहीं आता जी तो आरेमल में यह कहां कहा है यह भाई आप लानत का बोलं रिष्पेक्ट सब देनी चाहिए ज는 हो परदान मंतरी कि मतनी है मुक्य है रिष्पेक्ट सब को देनी चाहिए चुbenए राना जुबेर राना जुबेर राना कहां करेने वाले हो यार लोणी से लोणी से यार तुम तो बहुत कजब कह यार बोलते है जुबेर राना ला तुम Все बहुत बड़ी मेरे लिए मेरे दिल में बना चाय कै16 मिलातink dolphins चुबbers Nu क्या आपköठा अबका मश्वारा क्या है आम आद्मी पार्टी के प्रवक्ता के लिए यह बताईए जी वो अपने हिसाब से अपने सरकार चला रही है बीजेपी अपने हिसाब से अपनी सरकार चला रही है मगर बीजेपी से बड़िया सरकार कोई चला ही नहीं सकता जो बेर रहना है मलब ये बताईए कि 24 में होना क्या है 24 में भी जेवी आनी है जी मैं आया मैं आपको कुछ भी बोलना है अभी वो रह गए प्रभात रह गए उसके बाद जी प्रभात रह गए सर एक बहुत दो चीजों को एड्रेस करना था मुझे आज जब सरदार पटेल साहब ने इस देश का एकी करन किया उनका सपना था कि भारत एक रहे भारत एक देश के रूप में जाना जाए आज कॉंग्रेस की अलाइंस पार्टनर का एक बहुत बरा नेता ए राजा ये कहते हैं कि तमिनाडू अलग देश है और इसा अलग देश है कश्मीर अलग देश है डिली अलग देश है आप किसका अपमान कर रहे है सरदार वल्लभ भाई पटेल का अपमान कर रहे सुबह जो राहूल गांदी महाकाल के धर्शन के लिए जाते हैं वो अपने अलाइंस पार्टनर को ये कहने से नहीं रोक पाते है कि तुम शिराम का अपमान ना करो वो भगवान हनुमान का अपमान ना करे वो कह रहे है मुझे इस चीज से कोई आपत्ती नहीं है वो इस चीज की तुन्ना जो है HIV से करते है वो इस चीज की तुन्ना COVID से करते है भारत को एक देश नहीं मानते हैं और वो कॉंग्रेस पार्टी जो दंब बरती है कि उसने अजादी की लड़ाई में बरी भूम का निवाई उसके सर्वे सर्वा मुह में दमी दाई चमाई बैटे बैटे रह जाते हैं यह देश के लिए बरा विशे है कि कोई भी का आया गया ने ता भारत को देश मानने से इंकार कर देगा अरे आप राजनीती इसने कर रहे हैं क्योंकि यह देश है समिधान है यह हग आपको इस देश ने दिया है वाँ परभाद जी भाई आईए आईए वाँ अभी जो है जनता ने भी और आपने भी जो है अभी शेक को बोला कि इस तरह का जो है लेंग्वेज को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए तो मैं आप सबसे पूछना चाहती हूँ क्या नेहरू जी परधान मंतरी नहीं है जिनके वारे पालने में पर अब शब्द बोले जाते है क्या मन बहुतिक परधान मंतरी नहीं थे क्या उनको जो है बोला जाता है उनको परे में अब शब्द बोले जाते है कि वो जो है रेंगोट पैन के बातरूम में लाते है और ये किसी और के शब्द नहीं है ये हमारे महान्य परधान मंतरी जी के शब्द है और वही परदाल मासुला है जो ये कहते हैं कि कॉंग्रेस की विद्वा कों थी वो पचासका रोड की गर्लफ्रेंड कॉं थी ये जो चाहिख नीना के भूल Means je वह अभीब आपन करते हैं, जिनका सयोग इस देश को बनाने मेरा है जे, मैं, मैं, बीजेपी को लेटेश को लेटेश मैं ये कहना चाहूँगा सबसे पहले तो, कि अब्जेक्टिविटी मेरी यह है कि खासका मेरा मेसेज इस देश के कुछ जर्णलिस्ट को है जिनका एक clear lobbying जा रहा है कुछ जनरलिस्ट ने अब इसराहिल गाजा भी वीडियो बनाई मैं कहता हूँ human rights violation किसी भी corner में वर्ल्ड में है वो human rights violation है पर जब आपके घर में आग लगी होती है ना तो आप पानी पहले दूसरों की आग पर डालने नहीं जाते हैं एक वीडियो संदेश कली की आज तक नहीं बनी दूसरी एक और वीडियो आजकल यूट्यूब पर बहुत नहीं यह एक नए पत्रकार जो सो कॉल्ड जर्मनी में रहते हैं वह कह रहे है कि इंडिया में युटल के युटल की हाँ कि आई सब्सक्राइब किंघना करो अरे ने इता किसे बोल सकता है तो रहे लड़ेंगे चुनाव अच्छा पार्टी तो मुझे पता यह नई है कौण सी पार्टी हो की तुमारी पार्टी मेरा देश है अधिया थे की कोई पार्टी रह सरकार रह नहीं रह यह देश रहना चाहिए। समझ में आगया बेटा आके बोलो और मैं ये उनसे पूछा चाहूँगा कि कुछी एक दिन पहले तिनंगाना की सीम ने का कि हम भी हमारे जो भाई है नरेंदर मुदी उनका गुजरात मॉडल अपनाना चाहते हैं शाम को राहूल गांदी कहते हैं गुजरात मॉडल में ये कर करप्ट है ये फैलेसी करप्ट है तो इनकंजिस्सेंसी इतनी क्यों दिखाई दे रही है इनके लायन्स पार्टन में दोनों आपस में लड़ रहे हैं सपा और कॉंग्रेस आपस में लड़ रहे है माईक लेने के यहां ही कॉमन मिनिममम प्रोग्राम नहीं है प्रतिक भाई जितनी भी जनता यहां खड़ी है और आपकी जनता टीवी के माध्यम से आपको देख रहे है एक बहुत एहम मुद्दा इलेक्टरल बॉंड का है साथ और आज भी उस मुद्दे के ओपर मानिये प्रधान मंत्री खुला खुला भरष्टाचार का मैं आरोप बारतिये जनता पाटी के उपर क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी इसके उपर एक डिसीजन दिया और आज ही SBI बताइए के इलेक्टरोनल बॉंड का जो डेटा है उसको देने से घवरा क्यों रहा है ऐसी कौन सी चीज है जिसके उपर सुप्रीम कोर्ट के कहने के बाव वजूद भी SBI जो है वो डेटा रिलीज करने से भाग रहा है सबसे बारति इस बार का इस बार का चुनाव बिल्कुल साफ है एक तरफ मोदी का परिवार है जो 140 करोड का देश है और एक तरफ इन ब्रस्टाचारियों का परिवार है जो गठबंदन में अपने हाथ आप सुननी जीए जबात कहा बोदी की गारंटी है जो बेल पर आज ब्रस्टाचार कर रहे हैं वो जेल जाएंगे सरकारों में नहीं आएंगे ये मोदी की गारंटी है जब वाद आपने सवाल लगा सवाल लगा यूवाव फोल राइट अगर जब आप सीधा नहीं है तो आप समझ सकते हैं जनता बूर्ग आप यह क्यों समझते कि जनता बूर्ग है जनता जानती है जी जाहिन सर अरे भाई रूकिए जहिन बोली मैं सर मेरा एक छोटी सी शिकायत है शिरी कैजरिवाल जी से हमारे घर दिलशाद गार्डन में पानी बहुत ज्यादा गंदा आ रह करता है और सर पंच बंच लिटर पानी हम प्लांस में बीडाल देते हैं नीचे बार कि मैधाय अधनी है डिया है कि पूछना होता है कि आप सच बोल नहीं है उसके बाद आप ने जवाब दे दिया ऑप पिद्दी का शोलबा के यह ख़ऊचा तो लिए बिट्व गुए यह रहा यह आप रही आप अपने अपनी बात वहाँ कहे दी मैं क्या पिती पिती का शोरबा के दिया अगात खतम हो गयी जी प्रती की बात हो रही है देफ अब के लिए फरो परी अगर देफ है तो हम लोग हैं पार्टी आएंगी पार्टी आजाएंगी फरकार बनेगी बिगडेगी यहीं बचाने के हैं यहीं फारभीद्दान बचाने के लिए हम वारे लोगे एक हैं यह तानपधार के लिए वह कैफ्पैता आफ नेता प्रवक्टत हुआ अप देखिये और कि यह था घुंद न लोटा दिया और यह पूल कि हम ताना शाही कर रहें हैं अगर ताना शाही कर नहीं होती तो पहले समन में अंदर होते हैं मैं नाम देशवंदू संद्रियाल है देशवंदू मैं ऑद्रबू में देव भूमी उतरा खट में नहीं लगता है कि आज देश में हर जगा पेपर लीक हो रहा है पहले तो इस्टेट गवर्मेंट के पेपर लीक होते थे लेकिन आज की डेट पे नेशनल टेस्टिंग एजेंसी भी पेपर कंड़क्ट नहीं करवा पारी है बाकी राजनीतिक मुझ्य तो चलते रहेंगे लेकिन गंभीर समस् क्या नाम बेटा मौमद मौझ्दम कहां से आना हो बेटा सर मैं दिल्ली का रहने वालों लेकिन बिहार से प्लांग करता हूं बहुत अच्छी बहुत बढ़ी है बात अपनी बात को मौझ्दम सर मेरा कहना है बीजेपी वालों से जो यह जो इनकी जिस इस्टेट में जो पड़ रहा है अब इसका तो वैसे तो साधार जवाब यह है कि भाब के लोग वहीं जाते हैं उसी टापू जाते हैं जहां पर लगता है कि मामला सही है बच सकते हैं अब बाकी आप बड़ी राजनीत में तो राष्ट ऊपर है लेकिन इनके माइंड सेंट में तो यह भी हो गया कि करप्ड बिपक्ष में करो और सीधा भारती जंदा पाटी में शामिल हो जाओ सीधा उनके बाद तो सीधा चाहिए बस जी बुलिया में जी देखे करप्शन के जहां तक बात है मनता तो इतने दीनों से मुक्मंत्रिय है आपके साथ रहते हैं करप्शन करते हैं भात्पा के साथ आते हैं करफ मुक्त हो जाते हैं और परिवार की बहुन की बाद कारियों का भेष्चाचारियों का परिवार है अब जाएगा अब जाएगा नहीं सार बलात कारी नहीं है अब इंदर रावत की एक सीड़ी निकली है और क्या सुबेंदियों दिकारी ब्रेश्टर चलिए लिए देखिए जिसमोदी विरोधीने आस ट्मोधी जीका अपमान किया उनका हाल देखलो अब दुला का हाल देख ли का Tob Wir is कि यही संस्कारों का भाव है कॉंग्रेस के अंदर जिन लोगों को मर्यादा ना देश की पता है ना राश्ट की पता है ना राम की पता है ना देश की पता है जहाँ जहाँ NCP थी वो गायब है सपावालों ने अपमान किया वो गायब है अब लालू जी ने किया है इतिहास याद रखियेगा वो भी जल गायब होने वाले हो